Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ किस देवी देवता को कौन से फूल चढ़ाने चाहिए जिससे वो प्रसन्न होते हैं। हमारे देश में हर शुभ काम में फूलों का इस्तेमाल किया जाता है, फिर चाहे वो कोई पूजा हो, घर को सजाना हो या फिर शादी हो, हर शुभ अवसर पर फूलों का इस्तेमाल अच्छा माना जाता है। ईश्वर की भक्ति में हम फूलों का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा करते हैं, क्योंकि यह माना जाता है कि इससे भगवान खुश होंगे और हमें आशीर्वाद देंगे। हर भगवान का अपना अपना महत्व होता है और उन पर चढ़ाने वाले फूलों का भी। देवी देवताओं की आराधनाओं में शामिल सभी सामग्रियों में सबसे पहले और सबसे खास चीज़ पुष्प ही होते हैं। हिंदू धर्म में कई देवी देवताओं की अलग अलग समय पर पूजा की जाती है और हर एक देवी देवता की उपासना करने की विधि भी अलग अलग होती है। शास्त्रों में बताया गया है कि कौन से फूल किस देवी देवता को विशेष रूप से प्रिय होते हैं और कौन से फूल अर्पित करना वर्जित होता है। भगवान श्री गणेश। शास्त्रों के अनुसार भगवान श्री गणेश को तुलसी दल को छोड़कर सभी प्रकार के फूल चढ़ाए जा सकते हैं। आचार रत्न में लिखा है कि न तुलसिया गणाधिपम, अर्थात तुलसी से गणेश जी की पूजा कभी न करें। गणेश जी को दूर्वा चढ़ाने की परंपरा है। गणेश जी को दूर्वा बहुत ही प्रिय है। दूर्वा के ऊपरी हिस्से पर तीन या पांच पत्तियां हो तो बहुत ही उत्तम माना जाता है। भगवान शिव। भगवान शंकर को धतूरे के फूल, हर श्रृंगार व नाग केसर के सफेद पुष्प, सूखे कमलगट्टे, कनेर, कुसुम, आक, कुश आदि के फूल चढ़ाने का विधान है। भगवान शिव को केवड़े का पुष्प नहीं चढ़ाया जा सकता है। भगवान विष्णु, इन्हें कमल, मौलश्री, जूही, कदम, केवड़ा, चमेली, अशोक, मालती, वासंती, चंपा, वैजंती के पुष्प विशेष प्रिय हैं। विष्णु भगवान तुलसी दल चढ़ाने से अतिशीघ्र प्रसन्न होते हैं। कार्तिक मास में भगवान नारायण केतकी के फूलों से पूजा करने से विशेष रूप से प्रसन्न होते हैं, लेकिन विष्णु जी पर आग, धतूरा, शिरीष, सहजन, सेमल, कचनार और गूलर आदि के पुष्प नहीं चढ़ाने चाहिए। महावीर हनुमान। महावीर हनुमान जी को लाल फूल चढ़ाना ज़्यादा अच्छा रहता है। वैसे उन्हें कोई भी सुगंधित फूल चढ़ाया जा सकता है। माता गौरी और माँ दुर्गा।
माता गौरी और दुर्गा आमतौर पर भगवान शंकर को जो भी फूल पसंद है, देवी पार, पार्वती को भी वो फूल चढ़ाए जा सकते हैं। सभी लाल फूल और सुगंधित सभी सफ़ेद फूल भगवती को विशेष प्रिय होते हैं। बेला, चमेली, केसर, श्वेत कमल, पलाश, चंपा, कनेर, अपराजित आदि फूलों से भी देवी की पूजा की जाती है। आक और मदार के फूल केवल दुर्गा जी को ही चढ़ाने चाहिए, अन्य किसी देवी को नहीं। दुर्गा जी पर धूप कभी न चढ़ाएँ। लक्ष्मी जी को कमल का फूल चढ़ाने का विशेष महत्व है। भगवान सूर्य। भगवान सूर्य को आग का फूल सबसे ज़्यादा प्रिय है। मान्यता है कि अगर सूर्य को एक आग का फूल अर्पण कर दिया जाए तो सोने की दस अशर्फियाँ चढ़ाने का फल मिल जाता है। अड़हुल, कनेल, समी, नीलकमल, लाल कमल, बेला, मालती आदि भी चढ़ाए जा सकते हैं। ध्यान रहे कि सूर्य पर धतूरा, अपराजिता, अमड़ा और तगर कभी न चढ़ाएँ। लक्ष्मी जी। माँ लक्ष्मी का सबसे अधिक प्रिय पुष्प कमल है। उन्हें पीला फूल चढ़ाकर भी प्रसन्न किया जा सकता है। इन्हें लाल गुलाब का भी फूल काफ़ी प्रिय है। माँ सरस्वती। विद्या की देवी माँ सरस्वती को प्रसन्न करने के लिए सफ़ेद या पीले रंग का फूल चढ़ाया जा सकता है। सफ़ेद गुलाब, सफ़ेद कनेर या फिर पीले गेंदे के फूल से भी माँ सरस्वती प्रसन्न होती हैं। शनिदेव। शनिदेव को नीले लाजवंती के पुष्प चढ़ाने चाहिए। इसके अतिरिक्त कोई भी नीले या गहरे रंग के फूल चढ़ाने से शनिदेव शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि मैं रोज़ नई नई वीडियो आपके लिए ला सकूँ।